Hello everyone, welcome to a new video with exercise self-practice 5-5 इसमें हमें 1st question में क्या करना है, जो given fractions है, उनको simplify करना है, और अपने answer को simplest form में है, mixed fraction में convert करना है तो हम अपना एपार्ट करते हैं, एपार्ट में हमें दे रक्त है है, 5 hole 2 upon 3, plus में 3 hole 3 by 4 तो इसको solve करना start करते हैं सबसे पहले हम क्या करेंगे जो हमारे पास hole number है hole number में हमारे पास क्या है एक 5 hole है और एक 3 hole है तो हम क्या करेंगे hole number को add कर लेते हैं सबसे पहले 5 plus 3 करेंगे और इनको bracket में रख लेंगे फिर हम plus का sign लगाएंगे अब हमारे पास 5 hole 2 by 3 में से 5 भाहर आ गया तो हमारे पास बच गया 2 by 3 प्लस next term में से भी hole number भाहर आ गया तो हमारे पास क्या बच गया 3 by 4 अब next step में हम क्या करेंगे 5 में 3 आइड करते हैं तो हमारे पास आता 8 प्लस में 2 by 3 प्लस में 3 by 4 अब जो हमारे पास denominator में जो दो terms है 3 और 4 इनका LCM लेते हैं LCM लेंगे तो हमारे पास 8 as it is रहेगा प्लस में 3 और 4 का जब हम LCM लेते हैं तो हमारे पास क्या आता है 12 आता है अब 3 को क्या करेंगे जब 3 को हम 4 से multiply करते हैं तो हमारे पास क्या आता है 12 आता है 3 को 4 से multiply करते हैं तो 12 आता है अब हमें क्या करना है जो numerator में 2 है इसको 4 से multiply करना है और जब numerator में 2 है 2 को 4 से multiply करेंगे तो हमारे पास आएगा 8 plus next step में भी हमें क्या करना है 4 को 12 से multiply करते है तो हमारे पास 12 आता है अब हमें 3 है इसको क्या करना है numerator से multiply करना है 3 3 जा क्या हो जाएगा हमारे पास 9 अब next step में हमें क्या करेंगे 8 as it is रहेगा हमारे पास plus 9 और 8 को plus करेंगे तो हमारे पास आएगा 17 अपॉन में 12 अब देखो जो हमारे पास whole number का addition था उसके नीचे कुछ नहीं है उसके नीचे हम 1 denominator लगाएंगे denominator लगाने के बाद में हमारे पास next step में क्या आएगा 12 हमारे पास LCM हा गया और जिस denominator 1 होता है तो LCM उपर वाले numerator से multiply हो जाता है 12 को 8 से multiply करेंगे तो 96 आता है then plus का sign दोनों का LCM और denominator से में तो 17 as it is आजाएगा अब हम लस करेंगे तो हमारे पास है 113 अपॉन में 12 अब हम क्या करेंगे इसको mixed fraction में convert करेंगे mixed fraction में convert करने के लिए 113 को हमें क्या करना है 12 से divide करना है 12 9 जा क्या होता है 108 अब 103 में से 108 को minus करेंगे तो हमारे पास 5 क्या बचेगा remainder अब आपको पता है 5 आपका remainder है 9 आपका quotient है और 12 यहाँ पर आपका divisor है तो mixed form में लिखने के लिए हमने कई बार आपको formula बताया है तो जो quotient होता है वो whole number बनेगा मतलब 9 जो remainder होता है वो numerator यानि 5 upon में जो divisor होता है वो denominator यानि 12 तो आपका answer क्या आगया है 9 whole 5 by 12 B part करते हैं B part में में दे रखा 3 whole 1 upon 5 plus 9 whole 7 upon 10 तो इसमें भी हम क्या करेंगे सेम हमारे पास जो whole number है first fraction से whole number 7 है second fraction से whole number 9 है इन दोनों को plus करेंगे और bracket में रखेंगे plus में अब whole number बहार आने के बाद first fraction में हमारे पास 1 by 5 बचिया ऐसे second fraction में 9 whole number बहार आगया है तो हमारे पास fraction क्या बचिए 7 upon 10 अब सबसे पहले हम जो bracket में 9 में 3 add करेंगे हमारे पास आगया 12 whole number plus अब जो हमारे पास यह आपको denominator नजर आ रहे है न 5 4 10 इनका हम लेते LCM, LCM हमारे पास क्या आएगा 10 आएगा 5 4 10 का LCM अब निकाल के भी देख सकते हूं 5 4 10 का 5 1 जा 5, 5 2 जा 10 and 2 1 जा 2 और 5 और 2 की multiply करेंगे तो हमारे पास LCM में क्या आगया है 10 अब 10 LCM है तो 5 की table में कहां पे आता है 5 2 जा 10 होता है और 2 को उपर 1 से multiply करेंगे हमारे पास आएगा 2 plus 10 देखो यहां पर denominator और LCM same है तो जो उपर numerator वो as it is आजएगा यानि 7 as it is आजएगा अब हमें क्या करना है next step में 12 तो as it is रहेगा plus में 2 और 7 को plus करेंगे हमारे पास आएगा 9 अब आपको क्या करना है 2 के नीचे denominator लगाएगे 1 अब 1 और 10 का LCM हमारे पास क्या आता है 10 आजएगा LCM जिसके नीचे 1 होता है denominator तो जो LCM होता है उपर multiply होता है तो 12 को 10 से multiply करेंगे तो हमारे पास आएगा 120 plus में 10 दोनों denominator और LCM same है तो numerator as it is तो अब 120 में 9 प्लस करेंगे तो हमारे पास आएगा 129 upon 10 अब हमें क्या करना है इसको fraction में convert करना है तो fraction में convert करने के लिए हम क्या करेंगे 129 को 10 से divide करेंगे 10 वन जा 10 12 में 10 को minus करोगे 2 बचेगा 9 हमारा नीचे आजाएगा अब यह हमारा किस पर जाएगा 10 तूजा 20 और यहां से हमारे पास remainder में क्या आ गया है 9 तो यह 12 आपका क्या हो गया quotient 9 क्या है आपके पास remainder और यह जो 10 है यह क्या है आपके पास divisor तो हम इसको assemble करके mixed fraction में लिखेंगे तो quotient यानि 12 हमारा whole number बन जाएगा remainder 9 यानि हमारा numerator बन जाएगा और divisor 10 हमारा denominator बन जाएगा तो आपका answer क्या आगया है 12 whole 9 upon 10 C part करते हैं C part में में दे रहा है 19 whole 7 upon 10 प्लस में 12 whole 5 upon 8 अब सबसे पहले हम क्या करेंगे whole numbers को इखटा कर लेते हैं यानि bracket के अंदर लिखेंगे 19 plus में 12 first fraction से 19 whole number है और second fraction से 12 प्लस अब हमारे पास fraction क्या बचकी first fraction 7 by 10 होगे plus second fraction क्या होगे 5 by 8 होगे अब यहाँ पर next step में जब 19 में हम 12 को add करेंगे तो हमारे पास आएगा 31 प्लस में अब आपको क्या करना है first fraction as it is 7 by 10 प्लस में second fraction as it is 5 by 8 31 को as it is रखेंगे प्लस में हम LCM लेते हैं सबसे पहले LCM लेंगे 8 और 10 का 8 और 10 का LCM लेते हैं पहले इसको 2 से डिवाइड करते है 2, 4, 8 2, 5, 10 अगें 2 की टेबल से 2, 2, 4, 5 as it is आएगा अगें ये 2 से जाएगा 2, 1, 2, 5 as it is और लास्ट में 5 से डिवाइड हो जाएगा और अब यहां पे अगर हम multiply करें 2, 2, 4, 2, 8, 5, 40 तो आपका LCM क्या आगया है यहां पे 40 अब LCM हमारे पास आगया है 40 10 को 4 से multiply करते है तो 40 आता है 10 को 4 से multiply करते है तो 40 आता है और 4 को जब 7 से multiply करेंगे तो हमारे पास आएगा 28 प्लस में ऐसे ही 40 को जब हम 8 से 8, 5 से जा 40 होता है और 5 को 5 से multiply करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा 25 31 as it is आएगा हमारे पास प्लस में हमारे पास क्या हो जाएगा 28 और 25 को add करेंगे तो आपके पास आजाएगा 53 upon में 40 अब next step में हमें क्या करना है जो 31 है इसके नीचे हम 1 लगा देंगे denominator तो 1 और 40 का LCM हमारे पास 40 आजाएगा मैंने पहले भी बताया जब denominator में 1 होता है तो LCM उपर वाले numerator से multiply हो जाता है तो 40 को 31 से multiply करेंगे तो हमारे पास आएगा 1240 प्लस में denominator और LCM सेम है तो second numerator 53 as it is तो अब 140 में 53 को add करेंगे तो हमारे पास आया है 1293 upon make 40 अब हमें क्या करना है अपने इस fraction को हमें mixed fraction में convert करना है तो mixed fraction में convert करना start करते हैं सबसे पहले 1293 को हम divide करेंगे 40 से 43 जा 120 अब 129 में से 120 जाएगा 9 बचेगा 3 को नीचे उतारेंगे हमारे पास अब आगया 93 अब 40 को 42 जा क्या होता है 80 और 93 में से 80 को minus करेंगे 13 बचेगा तो यह हमारा remainder आगया 13 आपके पास remainder है 32 आपका quotient है और 40 के आगया आपके पास divisor अब में इसको mixed form में लिखने के लिए क्या लिखते हैं quotient हमारा whole number बनता है यानि 32 whole number हो गया remainder हमारा numerator यानि 13 और divisor क्या है denominator 40 तो 32 whole 13 upon 40 यह आपका answer आगया है D part करते हैं D part में हमें दे रखा है 2 whole 15 upon 22 प्लस 3 whole 20 upon 33 तो सबसे पहले हम क्या करेंगे bracket में हमारे पास whole number है first fraction से 2 whole number है second fraction से 3 है यह दोनों को add कर लेंगे प्लस में अब remaining जो fraction बजगी first fraction क्या बजगी है हमारे पास 15 upon 22 और second fraction हमारे पास बजगी 20 upon 33 अब next step में क्या करेंगे 5 में 2 add करेंगे तो 5 हमारे पास बची गया whole number से आगया 5 प्लस में दोनों fraction है as it is 15 upon में 22 प्लस में 20 upon में 33 अब हमारे पास denominator में क्या 22 और 33 है तो हम उसका लेंगे LCM LCM निकालते है 22 और 33 का पहले 2 की table से divide करते है 2 और 2 और 11 आगे upon में 33 अब हम इसको क्या करते है 3 की table से divide 3 बंजा 3 3 बंजा 3 अब last में हमारे पास 11 की table से complete divide हो जाएगा तो अब इनकी multiply करते है 3 to just 6 और 6 को 11 से multiply करेंगे तो हमारे पास LCM में क्या आगे आपका 66 तो LCM हमारे पास आया 66 इसको put करके आगे solve करते है 5 as it is आएगा प्लस में ये जो 2 fractions है पहले इनका LCM ले रहे है 66 आगया 22 को 3 से multiply करते है तो 66 आता है और 15 को numerator को 3 से multiply करेंगे और 15 को 3 से करेंगे 45 आएगा प्लस ऐसे हमें क्या करना है 33 को जब हम 2 से multiply करते है तो 66 आता है और 2 को उपर 20 से multiply करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा 40 अब हमें क्या करना है next step में 5 as it is प्लस में 45 को और 40 को add करेंगे तो हमारे पास आजाएगा 85 upon में 66 अब हमें क्या करना है 5 के नीचे कोई denominator नहीं हम 1 denominator लगाएंगे और इनका LCM लेंगे LCM लेंगे तो हमारे पास LCM आजाएगा 66 और 1 जब denominator में 1 होता है तो LCM उपर numerator से multiply हो जाता है और 66 को जब हम 5 से multiply करेंगे तो हमारे पास आएगा 330 प्लस में अब denominator और LCM सेम है तो numerator second as it is आएगा 85 as it is आगया हमारे पास अब 330 में 85 को add करेंगे तो हमारे पास आगया है 415 upon में 66 अब हमें क्या करना है इसको mixed fraction में convert करना है तो mixed fraction में करने के लिए क्या करेंगे हम 415 को 66 से divide करते हैं 66 को हम जब 6 से multiply करेंगे तो हमारे पास आएगा 396 और 415 में से 396 को minus करेंगे तो हमारे पास 9 बचेगा ये पास क्या आगया आपका remainder जो 6 है ये आपके पास क्या कोशेंट और 66 ये क्या बन जाएगा आपका divisor तो mixed form में लिखते हैं कोशेंट यानि 6 whole number हो गया remainder 19 हमारा numerator बन गया upon में divisor यानि 66 आपका denominator बन गया तो आपका answer क्या आया है 6 whole 19 upon 66 second question करते हैं second question में हमें क्या करना है जो given fraction है ना उनको simplify करके answer को या तो simplest form में लिखना है या mixed fraction में लिखना है तो A part देखते हैं A part में हमें दे रखा 7 whole 5 upon 6 minus 4 whole 1 upon 3 तो इसमें भी जैसे हमने first part में किया था वैसे ही करेंगे first fraction से whole number को bracket में लिखेंगे यानि 7 अब की बार हमारे पास minus का sign है तो minus लगाएंगे और second fraction का whole number क्या है 4 अब plus first fraction whole number के बाद क्या बचकी 5 by 6 minus का sign second fraction क्या बचकी हमारे पास 1 upon 3 अब 7 में से 4 जाएगा तो हमारे पास बचेगा 3 plus में first fraction 5 by 6 और minus में second fraction 1 upon 3 अब यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा LCM लेते हैं क्योंकि हमारे पास 2 denominator आगे और दोनों different है 6 और 3 का LCM लेते हैं देखो 3 2 जा 6 3 वन जा 3 और 2 वन जा 2 means हमारे पास LCM में क्या आगया 3 और 2 की multiply करेंगे तो LCM क्या आगया है 6 अब आपके पास LCM आगया है 6 तो 3 plus LCM लेंगे 6 देखो first fraction का denominator और LCM same है तो numerator as it is 5 as it is जाएगा minus का sign continue रहेगा 3 2 जा क्या होता है 6 और 2 को 1 से multiply करेंगे तो हमारे पास आएगा 2 अब आपको क्या करना है अब next step में 3 as it is plus 5 में से 2 जाएगे तो हमारे पास क्या बचेगा 3 upon 6 अब जिस fraction के नीचे कोई denominator नहीं होता हम 1 लगाते है अब क्या करेंगे 1 और 6 का LCM लेंगे 6 denominator में देखो 1 है तो LCM उपर multiply हो जाता है LCM को 3 से multiply करेंगे तो हमारे पास आएगा 18 प्लस अब आपके पास क्या है 3 denominator और LCM दोनों सेम है तो numerator as it is याने 3 अब 18 में 3 आड़ करेंगे तो हमारे पास आएगा 21 upon में 6 अब ये हमारा पहले थोड़ा सा reduce हो जाएगा 3 की table से 3, 2 जा 6, 3, 7 जा 21 अब आपके पास simplest form में क्या आगया है fraction आगए 7 by 2 अब आप इसको क्या करोगे अब इसको mixed में भी convert कर लेंगे हम 7 को divide करते है 2 से 2, 3 जा क्या होता है 6 और 7 में से 6 जाएगा 1 हमारे पास remainder बचेगा तो 1 हो गया आपका remainder 3 हो गया आपका quotient और 2 हो गया आपका divisor और mixed fraction में लिखने के लिए मैंने पहले भी formula बता है quotient को whole number बनाते है यानि 3 remainder हमारा numerator होता है यानि 1 और divisor हमारा denominator होता है यानि 2 तो आपके answer में क्या आगया है 3 whole 1 upon 2 अब B part करते है B part में में क्या दे रखा है 13 whole 3 by 5 minus 7 whole 7 by 15 सबसे पहले हमें क्या करना अपने whole numbers लेने bracket में first whole number है 13 second fraction से whole number है हमारे पास minus का sign लगा के 7 plus में first fraction क्या बचगी है हमारे पास whole number निकालने के बाद 3 by 5 minus का sign continue रहेगा और 7 whole number निकालने के बाद हमारे पास next fraction बचगे 7 upon में 15 अब 13 में से 7 जाएंगे तो हमारे पास बचएगा 6 plus में 3 by 5 minus में आपका 7 upon में 15 अब हमें क्या करना है यहाँ पे LCM लेना है 5 और 15 का 5 और 15 का LCM लेते हैं 5 के table से divide करेंगे 5 1 जा 5 5 3 जा 15 अब हमारे पास 3 से divide हो जाएगा 3 1 जा 3 and 1 as it is 5 और 3 की multiply करेंगे तो हमारे पास क्या आगया है LCM 15 अब LCM को लेके आगे question को continue करते हैं next step में 6 तो हमारा as it is रहेगा plus 5 और 15 का LCM लेंगे तो हमारे पास LCM क्या आगया है 15 अब 5 की table में 15 कहां पे आता है 3 पे 5 3 जा 15 हो तो जो 3 आया है उसको उपर numerator से multiply करेंगे 3 3 जा क्या हो जाएगा 9 माइनस देखो denominator और LCM से में तो numerator as it is आजाएगा अब हमारे पास next step में क्या होगा 6 as it is plus 9 में से 7 जाएगे तो हमारे पास क्या बचेगा 2 upon में 15 अब first fraction अगर हम देखे 6 की इसके निचे कोई denominator नहीं है तो हम 1 लगाएंगे अब आगे question सोल करते 1 और 15 का LCM हमारे पास क्या आएगा 15 पहले भी बताया है जिब denominator 1 होता है तो LCM उपर multiply हो जाता और 15 को 6 से multiply करेंगे तो हमारे पास आएगा मिक्स फ्रेक्शन में convert करने के लिए हमें 92 को 15 से divide करना पड़ेगा 15 से divide करते है 15 6 जा क्या होता है 90 अब 92 में से 90 को minus करेंगे तो हमारे पास 2 बचेगा तो ये जो 2 आया है ये आपके पास हो गया है remainder जो 6 आया है ये आपके पास आगया quotient और जो 15 आया है ये आपका बन गया divisor तो अब हम इसको mixed fraction में लिखने के लिए जो whole number होता है वो quotient होता है वो whole number बनता है यानि 6 और जो remainder होता है remainder क्या है 2 वो numerator बन गया divisor क्या है 15 वो आपका denominator बन गया तो 6 whole 2 by 15 आपका answer आ गया अब C part करते C part में में क्या दे रखा 3 whole 3 by 4 minus 1 whole 2 by 5 तो सबसे पहले हम क्या करेंगे whole numbers को bracket में लिखें first whole number है 3 minus second whole number है हमारे पास 1 अब plus का sign first fraction क्या बचगी हमारे पास whole number निकालने के बाद 3 by 4 minus का sign second fraction में one whole number बाहरा गया तो हमारे पास बचगी है 2 by 5 अब आपको क्या करना है next step में 3 में से 1 minus होगो तो हमारे पास बचगी है 2 plus 3 by 4 first fraction minus 2 by 5 second fraction अब अगर यहां पे हम देखे तो हमें क्या लेना पड़ेगा LCM LCM अगर हम लेते हैं 4 और 5 का तो 4 को multiply कर देते है 5 से तो हमारे पास LCM में क्या जाता है 20 तो LCM क्या आगे आपके पास यहां पे 20 तो LCM को लेके आगे question को solve करेंगे आप 2 as it is रहेगा हमारे पास plus जो हमारे fractions का ले रहे हैं 20 4 की table में 20 कहां पे आता है 5 पे 4 को 5 से multiply करते है जिए 20 आता है 5 को 3 से multiply करेंगे तो हमारे पास आएगा 15 अब minus का sign 5 4 जा 20 होता है 4 को 2 से multiply करेंगे तो हमारे पास आएगा 8 अब next step में 2 as it is रहेगा हमारे पास plus 15 में से जब 8 को minus करेंगे तो हमारे पास बचेगा 7 upon में 20 2 के निचे कोई denominator नहीं है 1 denominator लगाएंगे अब 1 और 20 का LCM लेंगे तो 20 आएगा first fraction में denominator में 1 है और LCM 20 है तो 20 उपर numerator से multiply हो जाएगा 20 को 2 से multiply करेंगे हमारे पास आएगा 40 denominator और LCM सेम है तो next denominator 7 यानि as it is अब आपके पास fraction में क्या आगया है 47 upon में 20 अब हमें क्या करना है इसको mixed में convert करना है mixed में convert करने के लिए हम 47 को 20 से divide करते है 22 जा क्या हो जाएगा 40 47 में से 40 जाएगा हमारे पास 7 क्या बचेगा remainder तो यह आपका remainder है 2 आपका क्या हो गया quotient और 20 क्या हो गया आपका divisor अब इसको assemble करके लिखते है जो whole number होता है वो quotient होता है वो whole number बनता है यानि 2 remainder होता है वो numerator बन जाता है यानि 7 और divisor होता है वो बन जाता है denominator तो आपका answer क्या आगया है 2 whole 7 upon 20 धीप आट करते हैं last part है इस question का 2 whole 3 by 14 minus 1 whole 5 by 21 यह 1 whole है हमारे पास अब हम सबसे पहले क्या करेंगे हमारे पास जो whole number है उनको bracket में लगेंगे first whole number है 2 first fraction से minus का sign है second fraction से one whole number है plus में हमारे पास क्या बचे गया 3 upon में 14 minus second fraction में बचे गया 5 upon में 21 next step में 2 में से 1 जाएगा तो 1 बचेगा plus में first fraction 3 upon 14 minus में second fraction 5 upon में 21 अब हमें क्या करना पड़ेगा यहापे LCM लेते है LCM किसका लेंगे 14 और 21 का क्योंकि यह दोनों ही denominator है हमारे पास तो 2 के table से divide करते है 2, 7 जा 14, 21 as it is अब इसको 7 से कर देते है 7 बचेज़ 7 7, 3 जा 21 अब यह 3 से divide हो जाएगा 3 बचेज़ 3 तो 7, 2 जा 14 और 14 को 3 से multiply करेंगे तो हमारे पास आएगा 42 यानि LCM हमारे पास क्या आगया 42 अब LCM को लेके आगे question को solve करेंगे अब next step में 1 as it is रहेगा अब LCM किसका लेना है 14 और 21 का LCM हमने निकाला था 42 अब 14 3 जा 42 होता और 3 जो आया उसको उपर numerator से multiply करेंगे तो हमारे पास आएगा 9 minus का sign as it is 21 2 जा 42 होता 5 को 2 से multiply करेंगे तो हमारे पास आएगा 10 अब 1 को as it is रखेंगे plus का sign देखो यहाँ पे मैं sign होता है हम वो यूज करते है तो यह हमारे पास आगया 1 upon में 42 अब इसको थोड़ा सा simplify करेंगे 1 as it is अब plus minus क्या हो जाता है हमारे पास minus 1 upon में 42 अब यहाँ पे हम 1 के निचे कोई denominator नहीं है हम 1 यूज करेंगे अब 1 और 42 का यूज के आगया 42 और जिसका denominator में 1 होता है तो LCM उपर multiply हो जाता है 42 को 1 से multiply करेंगे तो 42 आएगा minus denominator और LCM सेम है तो first second numerator as it is 41 अब 42 में से 42 में से 1 जाएगा तो हमारे पास बचेगा 41 upon में 42 तो यह क्या आगया आपका answer in simplest form